जय हिंद एवरीवन, आप सभी थंबनेल देख के यह पता कर चुके होंगे कि आज हम ये वीडियो किस टॉपिक पर बना रहे हैं। आज का हमारा टॉपिक है SSC GD कांस्टेबल भर्ती 2024 का। इस भर्ती का अप्लाई आप सभी सोच रहे होंगे 24 नवंबर से शुरू हो जाएगा, लेकिन वैकेंसी यहाँ पे डिसाइड ना होने की वजह से बहुत सारे मेरे भाई ऐसे हैं जो कि कंफ्यूज में हैं। और ये अखबार की कटिंग जो देख रहे हैं, इसमें लिखा गया है कि चौरासी हज़ार वैकेंसी आ रही है। तो ये सोचकर बहुत सारे भाई काफ़ी ज़्यादा अपने अंदर ही एक्साइटेड हो रहे हैं कि भाई चौरासी हज़ार कम नहीं होता, चौरासी हज़ार में क्या हमारा एक भी पोस्ट यहाँ पे फिक्स नहीं हो सकता? हो सकता है, लेकिन अगर आप तैयारी करेंगे तो हो सकता है, ऐसे नहीं होगा मेरे भाई। अगर हम बात करें वैकेंसी को लेकर और साथ ही बात करेंगे इस वीडियो में कि आप सभी तैयारी किस प्रकार से कर सकते हैं। और सबसे बड़ा यहाँ पे मैटर फंसता है बच्चों के अंदर, वो है एज। एज कब से काउंट की जाएगी, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप SSC की तैयारी कर रहे हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको SSC GD भर्ती को लेकर काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी इस चैनल के माध्यम से ही। ठीक है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि अगर आप SSC GD कांस्टेबल भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, सबसे पहले मैं वैकेंसी ही क्लियर कर देता हूं। तो मेरे दोस्त, जो वैकेंसी यहाँ पे लिखा गया है चौरासी हजार पोस्ट निकल के आ रही है 2024 की वैकेंसी में। तो मेरे भाई आपको बता दें कि चौरासी हजार किस आधार पर अखबार में छापा गया है, तो मेरी बात ध्यान सुनिएगा। जल्द में एक नोटिस यहाँ पे वायरल हो रहा था जिसको बताया गया था कि आरटीआई का रिप्लाई आया है। उसमें बताया गया था कि आपकी वैकेंसी जो है बीएसएफ, सीआईएसएफ जितने भी पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं सभी को मिलाकर यहाँ पर करीब चौरासी हजार पोस्ट निकल के आ रही है। लेकिन उस नोटिस में ऊपर एक नोट करके लिखा गया था हेडिंग में वहां पर कि ये जो वैकेंसी चौरासी हजार है, इसी में एसएससी सीपीओ एसआई, इसी में असिस्टेंट कमांडेंट और इसी में एसएससी जीडी के पोस्ट भी शामिल हैं। लेकिन ये जो डाटा निकल के आया हुआ था, डाटा जो था वो दो हज़ार तेईस, 2023 जनवरी से लेकर, ठीक है, उसके बाद 2000 अभी तक, मतलब 2023 से लेकर 2024 के जनवरी तक का डाटा था, ठीक है। लेकिन अभी तक जो डाटा निकल के आया हुआ था, ये डाटा मेरे दोस्त जो भर्ती 50,000 पोस्ट अभी जल्दी जल्दी यहाँ पे कंप्लीट हुआ है, जिसका 2023 की वैकेंसी थी, जो अभी अभी बच्चे ट्रेनिंग पर गए हैं, उनकी पोस्ट भी उसी में ऐड है। इसको आप सभी मान सकते नहीं मान सकते, अगर आपको बिलीव नहीं हो रहा तो आप मत मानिए, ठीक है। उसके बाद भी मेरे पास एक ऐसा एविडेंस है जिस पे आप सभी बिलीव कर लेंगे। मेरे भाई वहां पर जो बताया गया है असिस्टेंट कमांडेंट, सीपीओ एसआई और साथ ही एसएससी जीडी कांस्टेबल, तो अगर उन दोनों को भी हम अगर यहाँ पे अलग कर देते हैं और सिर्फ और सिर्फ एसएससी जीडी की वैकेंसी को ही लेकर चलते हैं, तो अगर मानते हैं कि मान लो सत्तर हजार आपकी एसएससी जीडी वैकेंसी खाली है, लेकिन एसएससी जीडी की एक और भर्ती का अनाउंसमेंट कर दिया गया है जिसका सत्ताईस अगस्त दो हज़ार चौबीस से अप्लाई होगा। ये जो भर्ती आ रही है चौबीस नवंबर दो हज़ार तेईस को, इसके अलावा एक भर्ती और निकल के आ रही है, ठीक है। लेकिन अगर हम यहाँ पे अगर माने मेरे दोस्त, तो आप सभी की जो वैकेंसी सत्तर हजार के आसपास आने वाली थी, अब इसको अगर बीच में से आप डिवाइड कर दोगे तो यहाँ पे होगा पैंतीस हजार। अगर हम वैकेंसी की बात करें मेरे दोस्त, आपकी पैंतीस से चालीस के बीच में वैकेंसी रहने की पूरे पूरे चांसेस हैं। जो नई भर्ती आ रही है SSC जीडी कांस्टेबल की, इसी की मैं बात कर रहा हूं कि यहाँ पे 35 से चालीस हज़ार के अप्रॉक्स यहाँ पे आपकी वैकेंसी जो है रह सकती है। हो सकता है आगे चल के इस वैकेंसी को बढ़ाया जाए, जैसे पिछली बार हुआ था चौबीस हज़ार वैकेंसी जारी की गई नोटिफिकेशन, और चौबीस हज़ार से बढ़ा बढ़ाकर बढ़ा बढ़ाकर इसको पचास हज़ार पोस्ट कर दिया गया, मतलब आधे से भी ज़्यादा पोस्ट कर दिया बढ़ाकर, ठीक है। तो इसलिए अगर मैं आपको बताऊं तो आप अगर इंतजार कर रहे हो भर्ती के पोस्ट की, तो पोस्ट का इंतजार ना करते हुए सिर्फ अपनी आप सभी यहाँ पे स्टडी करिए और तैयारी करेंगे, उसी के बेसिस पर आप सबको यहाँ पे सिलेक्शन मिलेगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो गई। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे एज को लेकर। एज को लेकर मेरे बहुत सारे भाई परेशान हैं, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि सोच रहे हैं मैं तैयारी करूँ या फिर ना करूँ, और कुछ मेरे नए नए भाई हैं जो कि आ रहे हैं भर्ती देखने के लिए, जिनकी एज अभी अभी यहाँ पर अट्ठारह पूरा हुआ है, लेकिन वो भी यहाँ पे कन्फ्यूज है कि एज कट ऑफ कब से ली जाएगी, कट ऑफ कब से होगी एज की। तो मेरे भाई अगर मैं आपको बताऊं यहाँ पर, तो एज जो है मेरे दोस्त वो यहाँ पर 18 से लेकर 23 साल जनरल की रहती है। एस सी एस टी को यहाँ पे 5 साल की छूट मिलती है 23 के बावजूद भी। और यहाँ पर अगर हम बात करें ओबीसी का, तो ओबीसी को यहाँ पे 3 साल की छूट मिलती है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे कंपलसरी है, हर एक भर्ती में होते आ रहा है, ठीक है। लेकिन अगर हम एक्स्ट्रा छूट की बात करें यहाँ पे एज में, तो एज में छूट मिलने की अभी कोई भी चांस नहीं है, ठीक है। लेकिन मैं 20% चांस अभी भी रखता हूं कि हो सकता है एज में छूट मिल जाए, ठीक है। ये आप सबको क्लियर पता चल जाएगा जब 24 तारीख को नोटिफिकेशन फुल आ जाएगा, उसके बाद उसी में सारी चीज़ें ऐड रहेंगी, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको यहाँ पे करेक्ट जानकारी दूंगा, लेकिन 24 तारीख को, ठीक है। अगर मैं मेरे दोस्त आपको बताऊं यहाँ पर, तो SSC GD की जो भर्ती है ना, इसमें आप सबको एक यहाँ पे अलग तरीके से तैयारी करना पड़ेगा। तैयारी अगर बात करें मेरे भाई, तो आपकी जो मैथ है, रीजनिंग है, इनको आपको विशेष टाइम देना है, क्योंकि मैथ और रीजनिंग का टोटल मिला के 40 क्वेश्चन पूछा जाएगा और 40 में से आपका टारगेट होना चाहिए कि मेरा 40 ही सही हो तभी सिलेक्शन मिल सकता है मेरे भाई। अगर आप उसमें इतना मारते हो तो हिंदी में भी आपसे 20 में से 20 मार कर आइएगा। और बात रही जीके जीएस, तो जीके जीएस में आप सबको यहाँ पे 10 से 12 कम से कम कर देना है, उससे कम नहीं करना है, ठीक है। अगर हम बात करें मेरे भाई कि आप सभी मैथ और रीजनिंग को किस प्रकार से पढ़ेंगे, देखिए मेरे भाई मैथ और रीजनिंग के जितने भी टॉपिक होते हैं उन सभी टॉपिक को आपको एक पेज में लिख लेना है और एक दिन में आपको एक टॉपिक कवर करना है। एक दिन में एक टॉपिक मैथ का, एक टॉपिक रीजनिंग का, ऐसे कवर करते हुए चलना है। और साथ ही बात करें जिस दिन आपका टॉपिक यहाँ पर समाप्त हो जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा टॉपिक है नहीं, रीजनिंग में करीब 19 से 20 टॉपिक है और मैथ में यहाँ पे करीब 14 से 15 टॉपिक है, ठीक है। इन्हीं से हर बार SSC GD में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जब से क्वेश्चन का लेवल कम कर दिया, मतलब पहले 25 क्वेश्चन आता था, अभी यहाँ पे चालीस बीस क्वेश्चन कर दिया है, 20 क्वेश्चन एक सिलेबस का, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे आपके टॉपिक भी कम हुए दिख रहे हैं, ठीक है। काफी टॉपिक अगर कम हुआ है जिसका मतलब कम आपको पढ़ना पड़ेगा। लेकिन आप सभी को अगर टॉपिक चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। अगर आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो उसी में मैं टॉपिक सेंड कर दूंगा, आप सभी देख लीजिएगा। इन्हीं टॉपिक से हर बार क्वेश्चन आते हैं, आप सभी उन्हीं टॉपिक को पढ़ लीजिए और फटाफट प्रैक्टिस सेट लगाइए। आप यहाँ पे मैथ और रीजनिंग और हिंदी में अगर आप चालीस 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 स्कोर करके लाते हैं तो जीके जीएस में अगर आप सभी आठ भी कर दोगे तो भी आपका सिलेक्शन होने से कोई रोक नहीं सकता, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, आप सभी ज़्यादा जोर दीजिए केवल मैथ, रीजनिंग और हिंदी पर, ठीक है। अगर आपको ये तीन सिलेबस यहाँ पे मजबूत रहेगा तो उसके बाद आपको कोई पीछे नहीं कर सकता, आप सभी सिलेक्शन यहाँ पे पा सकते हैं SSC GD कांस्टेबल में, ठीक है। और जो कि बहुत ही बड़ी इंफॉर्मेशन थी, मैंने इस वीडियो में आपको प्रोवाइड कराई है।
अब बहुत सारे भाई बोल रहे होंगे 24 नवंबर 2023 को फुल नोटिफिकेशन जारी होगा SSC GD का, तो यह सच है? तो मेरे भाई देखो, नोटिफ देखो जो कैलेंडर आया था, कैलेंडर में बताया गया है कि 24 नवंबर 2023 को फुल नोटिफिकेशन जारी होगा, लेकिन दो लेट दो दिन लेट भी हो सकता है। इसमें आप सभी ज़्यादा घबराइएगा मत, क्योंकि एसएससी जो है अपने हिसाब से काम करती है। लेकिन जिस प्रकार से एसएससी काम कर रही है उससे यही लग रहा है कि आपकी भर्ती यहाँ पर लेट नहीं होगी, आपका चौबीस नवंबर से ही अप्लाई शुरू होगा, ऐसा हो सकता है, ठीक है। तो परेशान मत होइए, जैसा भी जो कुछ होगा मैं आपको आगे आने वाले दिनों में अपडेट करता रहूँगा। और एज में छूट को लेकर कोई भी प्रावधान नहीं है। अगर मान लो मिलता भी है दो तीन साल, दो दो अगर मिलेगा भी तो आपको मिलेगा सिर्फ दो साल या फिर एक साल का मिलेगा, अगर मिलेगा तो। लेकिन एमएचए की तरफ से यहाँ पे अच्छा खासा एविडेंस होना चाहिए इसके खिलाफ, ठीक है, तो यहाँ पे एज में छूट मिल सकती है। पिछली बार अच्छा खासा एविडेंस था कि यहाँ पे तीन साल कोविड नाइन्टीन की वजह से चले गए बच्चों के, इसलिए आप सभी तीन साल की छूट दीजिए, तो एमएचए को यहाँ पे दबाव पड़ा और यहाँ पे आपको छूट मिल गई। लेकिन अभी यहाँ पे छूट का कोई भी सिलसिला चल नहीं रहा है फिलहाल। कैसे क्या होगा आपको 24 तारीख को नोटिफिकेशन आने के बाद मैं अच्छी जानकारी आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो फिलहाल अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। आपको इस चैनल के माध्यम से प्रॉपर तरीके से भर्ती जुड़ी जानकारी हमेशा दी जाएगी, ठीक है। तो मिलते हैं सभी नेक्स्ट वीडियो में एक शानदार अपडेट साथ, तब तक के लिए जय हिंद।